जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम डीपीईपी के प्रमुख बिंदुओं के बारे में आपके सामने चर्चा प्रस्तुत है। संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे के अनुसरण में शिक्षा को सर्वसुलभ बनाने के उद्देश्य से यह कार्यक्रम जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू किया गया था। इसमें प्राथमिक शिक्षा के विकास के बारे में समग्र दृष्टिकोण अपनाया गया और ज़िले की विशेष आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर लक्ष्य प्राप्त करने की नीति अपनाई गई थी। इस कार्यक्रम की इकाई जिला है और कार्यक्रम को लागू करने के लिए ज़िले का चयन दो मानदंडों पर किया जाता था। पहला, राष्ट्रीय औसत से कम महिला साक्षरता वाले शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े ज़िले। दूसरा जो प्रमुख मानदंड था, ऐसे ज़िले जिनमें सबको साक्षर बनाने का अभियान सफल रहा है और प्राथमिक शिक्षा की मांग बढ़ी है। यहाँ पर यह गौर करने की बात है कि भारत सरकार ने इस बात पर ध्यान केंद्रित किया कि कई ज़िले ऐसे हैं जहाँ महिला साक्षरता की दर राष्ट्रीय औसत से कम है, उन जिलों पर भी ध्यान केंद्रित करके वहाँ के लिए कोई कार्यक्रम चलाया जाए। और ये जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम निश्चित रूप से महिलाओं को ध्यान में रखने वाला महत्वपूर्ण कार्यक्रम था। इस कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में सात राज्यों के बयालीस जिलों से हुई। बाद में इसका विस्तार 18 राज्यों के 273 जिलों में हुआ। वर्तमान में यह योजना प्रचलन में नहीं है। सर्व शिक्षा अभियान के आने के पश्चात यह योजना रोक दी गई और इसके कई महत्वपूर्ण कार्यक्रम या अनुकार्यक्रम विभिन्न अन्य नई योजनाओं में आज भी किसी न किसी रूप में संचालित हैं। यह प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में योजना प्रबंधन तथा व्यावसायिक सहायता हेतु राष्ट्रीय, राज्य एवं जिला संस्थानों एवं संगठनों की क्षमता में वृद्धि के लिए भी काम करता था। अब आपके मन में प्रश्न आता होगा कि आखिर जिला प्राथमिक शिक्षा भारत सरकार ने क्यों इस कार्यक्रम को शुरू किया और ये किस सिद्धांत पर आधारित जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम अतिरिक्त व्यवस्था के सिद्धांत पर आधारित था।
इसका कार्य प्राथमिक शिक्षा के लिए केंद्र तथा राज्य क्षेत्र की योजनाओं के अंतर्गत उपलब्ध प्राविधानों को और सहायता प्रदान करके मौजूदा कमी को दूर करना था। यानी कि कहीं ना कहीं भारत सरकार की जो अन्य योजनाएँ संचालित हो रही थीं, उनमें भी सहयोग प्रदान करना इस कार्यक्रम का कार्य था। आइए अब आपके सामने प्रस्तुत हैं जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम के मुख्य उद्देश्य। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम के उद्देश्य, जिला विशेष के अनुसार नियोजन तथा पृथक लक्ष्य निर्धारण के माध्यम से प्राथमिक शिक्षा के सर्वसुलभीकरण की नीति को लागू करना, सभी बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराना। यह गौर करने वाली बात है कि जब उन्नीस सौ चौरानवे में यह कार्यक्रम प्रारंभ किया गया तो उस वक्त ये प्राथमिक शिक्षा सभी बच्चों तक उपलब्ध नहीं थी। कहीं ना कहीं प्राथमिक शिक्षा तक सभी बच्चों की पहुँच न होना भारत सरकार के लिए चिंता का विषय था। उसका कारण यह भी था कि अधिकांश गांवों में प्राथमिक विद्यालय या उच्च प्राथमिक विद्यालय नहीं खुले थे। एक और लक्ष्य था प्राथमिक शिक्षा अधूरी छोड़ देने वाले बच्चों की दर 10 प्रतिशत से भी कम करना। उस समय एक एक चिंता का विषय यह भी था कि कुछ बच्चे प्राथमिक शिक्षा बीच में ही अधूरी छोड़ छोड़ दे रहे थे। कक्षा चार तक, कक्षा तीन तक पढ़ने के बाद विद्यालय जाना बंद कर रहे थे। तो ये भी इस कार्यक्रम का लक्ष्य बनाया गया कि उसको, उसकी दर को हमें कम करना। प्राथमिक स्कूलों के बच्चों के सीखने समझने के स्तर में 25 प्रतिशत की वृद्धि करना। कहीं ना कहीं इस कार्यक्रम का उद्देश्य न केवल विद्यालय में बच्चों का नामांकन बढ़ाना, बल्कि उनको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा भी प्रदान करना एक प्रमुख उद्देश्य था। इस क्षेत्र में सामाजिक एवं लैंगिक भेदभाव को भी कम करना, समुदाय की पूर्ण सहभागिता सुनिश्चित करते हुए स्थानीय परिस्थितियों के प्रति संवेदनशीलता तथा प्रासंगिकता बनाए रखना, ये प्रमुख उद्देश्य थे। आइए अब चर्चा करें जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम के घटकों की। अगर देखा जाए तो सबसे प्रमुख घटक जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का नए विद्यालयों का निर्माण करना या एग्जिस्टिंग विद्यालयों में कक्षाओं का निर्माण करना प्रमुख घटक था। दूसरा घटक अनौपचारिक या वैकल्पिक शिक्षण केंद्रों की स्थापना करना।
इस कार्यक्रम के अंतर्गत वैकल्पिक शिक्षण केंद्रों की स्थापना की गई। नए अध्यापकों की नियुक्ति, यह भी एक महत्वपूर्ण घटक था। बहुत सारे अध्यापकों की नियुक्ति की गई। स्कूली शिक्षा से पहले के शिक्षा केंद्र खोलना, यानी कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा की भी बात इसमें कही गई थी। प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ करने से पहले बालक या बालिका के पास एक ऐसा अवसर हो जहाँ वो बैठना, उठना, कुछ सामान्य जानकारी शिक्षा के बारे में ग्रहण कर सके। ऐसे केंद्र खोलने की बात इस कार्यक्रम के अंतर्गत की गई थी। राज्य स्तरीय अनुसंधान केंद्रों तथा प्रशिक्षण परिषदों, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान का सशक्तिकरण, या यूँ कहें एस एवं डाइट की फंक्शनिंग को दुरुस्त करके उनको प्रभावी बनाना इस कार्यक्रम का भी एक प्रमुख घटक था। ब्लॉक संसाधन केंद्र, समूह संसाधन केंद्र, शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षण अध्यापन सामग्री का विकास, यह भी एक प्रमुख घटक था। मतलब यहाँ स्पष्ट है कि शिक्षा की योजनाओं को, शिक्षा के कार्यक्रमों को केंद्र स्तर से राज्य स्तर तक, राज्य स्तर से जिला स्तर तक, जिला स्तर से ब्लॉक स्तर तक ले जाने की बात थी। शिक्षा के विकेंद्रीकरण की, चाहे वो नीति के संबंध में हो, चाहे एकेडमिक सपोर्ट देने के संबंध में हो, यह एक प्रयास इस कार्यक्रम के तहत किया जा रहा है, था। एक और महत्वपूर्ण घटक वंचित समूहों, बालिकाओं, अनुसूचित जाति, जनजातियों आदि हेतु शिक्षा को बढ़ावा देना। विकलांग बच्चों को समन्वित शिक्षा देने हेतु पहल तथा शिक्षक प्रशिक्षण के लिए दूरस्थ शिक्षा की व्यवस्था करना, ये भी जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम के प्रमुख घटकों में से एक था। आपने देखा कि जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षा के न केवल आधारभूत ढांचे में परिवर्तन वृद्धि की बात थी, बल्कि उसमें मानव संपदा के विकास की बात थी, संबंधित संस्थाओं को सशक्त बनाने की बात थी और प्रारंभिक शिक्षा में सभी को समान रूप से उसकी पहुँच बनाने की बात थी। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का वित्त पोषण बाहरी सहायता से होता था। परियोजना व्यय का पचासी प्रतिशत केंद्र सरकार द्वारा, शेष पंद्रह प्रतिशत संबंधित राज्य सरकारों द्वारा वहन किया जाता था। कई विदेशी एजेंसियाँ इस कार्यक्रम में फंडिंग करती थीं। एक समय में विदेशी सहायता लगभग 6,938 करोड़ रुपए थी, जिसमें से 5,137 करोड़ रुपए अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी से कर्ज के रूप में तथा शेष 1,801 करोड़ रुपए अनुदान के रूप में प्राप्त होते थे।
तो कहीं ना कहीं यह महत्वपूर्ण है कि कई वैश्विक संस्थाओं ने भारत में प्राथमिक शिक्षा के प्रचार, प्रसार और उसको सशक्त बनाने के लिए आर्थिक मदद कर्ज एवं अनुदान के रूप में की थी। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम की निगरानी या पर्यवेक्षण समय समय पर joint review commissions, joint review missions जैसे माध्यमों से परियोजना प्रबंधन सूचना प्रणाली पी एम आई एस, शैक्षणिक प्रबंधन सूचना प्रणाली ई एम आई एस, कार्यक्रम प्रभाव अध्ययन आदि के माध्यम से की जाती थी। निश्चित रूप से जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम की निगरानी के पीछे मुख्य उद्देश्य यह था कि कहाँ-कहाँ इस कार्यक्रम के लागू करने में कठिनाइयाँ आ रही हैं और उन कठिनाइयों का कैसे निराकरण किया जाए और अगली बार उसको किस रूप में कार्यक्रम को नए ज़िले में या उसी ज़िले में उस कठिनाई को दूर करने के लिए क्या कदम उठाए जाएं, इस हेतु निगरानी समय-समय पर की जाती थी। अब आपके मन में ये प्रश्न उठ सकता है कि ये कार्यक्रम अब इस समय संचालित नहीं है, तो इसकी प्रमुख उपलब्धियां कित क्या-क्या रही हैं। आइए हम जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम की प्रमुख उपलब्धियों की चर्चा करें। ये पिछले वर्षों के दौरान इस कार्यक्रम के अंतर्गत लगभग एक लाख साठ हजार से अधिक स्कूल खोले जा चुके हैं, जिनमें लगभग चौरासी हजार वैकल्पिक शिक्षण केंद्र हैं। इन वैकल्पिक शिक्षण केंद्रों में 35 लाख से अधिक बच्चे शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। देश की चौरानवे प्रतिशत ग्रामीण जनसंख्या को आज की तारीख में एक किलोमीटर की दूरी के अंदर ही प्राथमिक शिक्षा एवं तीन किलोमीटर की दूरी के अंदर उच्च प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध है। आप देखेंगे इस कार्यक्रम की सफलता है कि आज हमारे सामने इतनी अधिक संख्या में न केवल प्राथमिक विद्यालय, उच्च प्राथमिक विद्यालय, बल्कि वैकल्पिक शिक्षण केंद्र भी संचालित हो रहे हैं। यह तो एक बात थी कि विद्यालय खोले गए, केंद्र खोले गए। दूसरी महत्वपूर्ण उपलब्धि, इस कार्यक्रम के संचालित होने के बाद प्राथमिक शिक्षा में या कहें हम प्रारंभिक शिक्षा में सकल नामांकन अनुपात बहुत तेजी से बढ़ा और यह एक समय में तिरानवे प्रतिशत से पंचानवे प्रतिशत तक रहा।
आपको प्रारंभ में हमने बताया कि यह बालिकाओं की शिक्षा पर केंद्रित कार्यक्रम था तो बालिकाओं के नामांकन में बहुत अच्छा सुधार हुआ। डीपीईपी के चरण एक के जिलों में हुए कुल नामांकनों की तुलना में बालिकाओं के नामांकन में लगभग उनचास प्रतिशत की वृद्धि हुई। यह अपने आप में एक सार्थक वृद्धि थी। महिलाएँ जो किन्हीं कारणों से प्रारंभिक शिक्षा में या तो नहीं आ पा रही थीं या बीच में छोड़ दे रही थीं, उनका नामांकन बढ़ा और ये सकारात्मक रूप से अच्छी बात थी। एक और महत्वपूर्ण उपलब्धि ग्राम शिक्षा समितियों, स्कूल प्रबंधन समितियों का गठन था। इस योजना में यह कोशिश थी, इस कार्यक्रम के अंतर्गत यह प्रयास किया गया था कि समुदाय की सहभागिता बढ़े तो इन समितियों में ग्रामीणों को, बच्चों के अभिभावकों को समितियों में सम्मिलित किया गया और उसके पीछे मुख्य मकसद था कि गाँव की सहभागिता स्कूल के संचालन में, स्कूल के प्रबंधन में रहे। और ये आज भी आप देखें कि ये सफल रूप से ग्राम शिक्षा समितियाँ, स्कूल प्रबंधन समितियाँ कार्य कर रही हैं। यह भी अपने आप में इस कार्यक्रम की एक उपलब्धि है। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम की एक और उपलब्धि प्रारंभिक शिक्षा में अंशकालिक शिक्षकों, शिक्षा कर्मियों की नियुक्तियाँ, लगभग एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्तियाँ की गईं। आप अलग अलग राज्यों के आंकड़े देखेंगे तो इस कार्यक्रम के आने के बाद शिक्षकों की नियुक्तियों में सकारात्मक रूप से वृद्धि हुई। यह भी एक अच्छी बात थी उस दौर में। शिक्षा संबंधी सहायता और शिक्षक प्रशिक्षण सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए ब्लॉक स्तर पर 3,380 संसाधन केंद्र तथा समूह स्तर पर उनतीस हजार सात सौ पच्चीस केंद्रों की स्थापना की गई। आप देखेंगे कि शिक्षक न केवल नियुक्त किए गए बल्कि को सेवा काल के दौरान सहायता प्रदान करने के लिए, शैक्षणिक सहायता प्रदान करने के लिए ब्लॉक रिसोर्स सेंटर उनके नज़दीक में, उनके ब्लॉक में स्थापित किए गए और उनको फंक्शनल किया गया। एक तरह से इस कार्यक्रम के बाद प्राथमिक शिक्षा के प्रचार प्रसार में सकारात्मक वृद्धि एवं विकास हुआ। यह कार्यक्रम सफल रहा।